कॉलर हैं हरियाणा से संजय हमारे साथ, स्वागत है संजय जी। चलिए, लगता है शायद आपसे संपर्क हमारा टूट गया, एक बार फिर से आप संपर्क साधने का प्रयास कीजिएगा। हकीम साहब, एक सवाल आपसे ज़रूर है और आप ही के लिए, लोग आपसे इंस्पायर होते हैं, आप खुद इतने हेल्दी रहते हैं, खुद इतने फिट रहते हैं और लोगों के बालों के लेके भी इतने सारे क्वेश्चन आते हैं, हमारे बाल झड़ रहे हैं, लेकिन हम जब आपको देखते हैं तो लगता है कि आप इतने ज़्यादा मतलब बढ़ती उम्र में भी इतने फिट और फाइन हैं। क्या हम यही समझें कि आपकी एक्सरसाइज, आपके घरेलू नुस्खे, यूनानी दवाइयाँ जो आपको इतना ज़्यादा फिट रखे हुए हैं?
हाँ देखिए, जानकारी एक तो अब जानकारी तो मैं आपको भी देता हूँ और अपने घर वालों को भी देता हूँ, लेकिन आप अमल नहीं करें या वो, वो अमल नहीं करें तो सारी ज़िंदगी अमल पर डिपेंड है।
जी, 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 हम्म,
अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी।
जी,
ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। अगर डॉक्टर भी गलती करेगा तो उसको भी वही रोग होगा जो एक आम आदमी को होता है। तो अपना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, बहुत कीमती है हमारी ज़िंदगी, हमारे भगवान ने बनाया है, इतना कीमती बनाया है कि अगर एक करोड़ रुपए में कोई मेरी एक आंख मांगे मैं नहीं दूंगा, पाँच करोड़ में मांगे तो नहीं दूंगा। कितना कीमती बनाया है, एक आंख दे दूं पाँच करोड़ ले लूं, और एक आंख से तो काम चल जाएगा, लेकिन नहीं लूँगा ना। एक हाथ नहीं दूंगा मैं दस करोड़ में, एक पैर नहीं दूंगा। कितना कीमती बना, इसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। और जानकारी मैं आप तक पहुंचाता हूं, ख्याल आप अपना खुद रखा करिए। आप सब मेरे साथी जो मुझे सुन रहे हैं, हमेशा हमेशा सेहत की ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मैं बुढ़ा आदमी हूँ और वाकई लोग मुझे देखते हैं तो, अ, मैं जवानों की सी मजबूती रखता हूँ। ज़्यादा खाना सेहत नहीं है, कम खाना सेहत है। और ये सेहत है कि आप, अ, दिनचर्या होनी चाहिए आपकी, कितना टहलना है, कितना धूप में रहना है, कितना पैदल चलना है। मैं सबसे शेयर करता हूँ, एक घंटा पैदल चलो, नहीं चल सकते तो धूप में रहो एक घंटा। रोटी चार खाते हो तो दो कर दो, फिर देखो जिस्म में क्या एनर्जी आएगी और आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
तो बिल्कुल दर्शकों देखिए, जैसे हकीम साहब अपना ख्याल रखते हैं ऐसे ही वो भी ये चाहते हैं कि आप लोग भी अपना ख्याल रखना जाने, तभी तो आप लोग, चाहे एज आपकी कोई सी भी क्यों ना हो, आपको क्यों ये लगता है कि एज हमारी बढ़ती जा रही है और बीमारियां हो सकती हैं, अरे उनका निवारण भी है। आप लोग घरेलू नुस्खे अपनाइए, आप लोग परहेज़ कीजिए, यूनानी से जुड़िए, आयुर्वेद से जुड़िए, फिर देखिएगा कैसे आपके चेहरे पर रौनक आती है, कैसे आप लोग फिट और फाइन हो जाते हैं। लेकिन उसके लिए आपको ये जानना होगा कि आपके रोग के लिए कौन से नुस्खे बेहतर हो सकते हैं, कैसे आप लोग को परहेज करना है, कैसे आप लोग सेहतमंद हो सकते हैं। तो दर्शकों, लाइव कार्यक्रम चल रहा है, लाइव आप लोग हकीम साहब से बात कर सकते हैं। सिर्फ आप लोगों को फ़ोन उठाना है, नंबर्स पे कॉल करना है जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे लगातार दिखाए जा रहे हैं। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। हमारे साथ अलीगढ़ से हैं हरेंद्र, स्वागत है आपका।
हकीम साहब आदाब।
जी आदाब साहब,
आ, सर मेरे दो आ, थोड़े से वो हैं सवाल
बोलिए।
बताइए।
कि एक तो मेरा बेटा है उसके वाइट बाल हो गए हैं।
ठीक है, कितना बड़ा है?
तेरह साल का।
ठीक।
और एक वाइफ है उनके वेरिकोज वीन्स हो गई हैं।
अच्छा, फूली हुई है वेंस, फूली हुई है,
हाँ हाँ फूली हुई है और नीली नीली गुच्छे बन गए हैं जांघों के आसपास और घुटनों के पीछे।
दर्द है उनको?
हाँ पेन है काफी मतलब जैसे हाथ लगाएंगे तो उसमें काफी दुखन होती है मतलब पूरी जांघों में उनके।
ठीक है, और और तो कोई सवाल नहीं?
जी। नहीं बस यही है।
अच्छा देखिए, बच्चे को अगर नज़ला रहता है या खांसी, बलगम, छींके वीके आती हैं, ठंडी प्रवृत्ति का है, तो उसका उसका सिर्फ इलाज कीजिए, उसके बाल खुद अच्छे हो जाएंगे। तो उसके लिए माजून आर केयर सुबह शाम एक एक चम्मच आप गर्म पानी से दें और बाहर की चीज़ें ना खाने दें जो ये वेफर्स वगैरह वगैरह इस उम्र के बच्चे लेते हैं। अच्छा, वेरिकोस वैन का दर्द जा सकता है, आपको दर्द जा सकता है, तकलीफ़ जा सकती है, और वो ज़्यादा फूल जाती है ना पाइप की तरह, तो वो ठीक नहीं हो सकता। दर्द जाने के लिए देखिए दवा भी बताता हूँ और घरेलू नुस्खा भी बताता हूँ। किसी को भी दर्द हो, गोंद सियाह आता है, काला गोंद, असली लेना है, नकली बहुत मिलता है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम। इससे कमी रखें, ज़्यादा ना खाएं। कभी लोग ज़्यादा भी खा लेते हैं, आधा ग्राम का उन्हें अंदाज़ा नहीं होता। ये दुनिया का ऐसा इलाज है कि हमें दवाओं से छुटकारा मिल जाता है। वरना एक बार दर्द शुरू हुआ, चाहे वेंस में हो, चाहे नसों में हो, कमर में हो, घुटनों में हो, ये हमेशा दवा खानी पड़ती है। इससे आपको मुद्दतों के लिए फ़ायदा हो जाता है। ऐसा नहीं कि दोबारा नहीं होगा, लेकिन पाँच दस साल के लिए फ़ायदा हो जाता है। फिर कभी हो तो फिर ले लें। तो काला गोंद स्याह, गोंद स्याह कहते हैं, लेकिन मुश्किल से मिलता है, हम भी नहीं दे पाते हैं, इतने हमारे पास ऑर्डर होते हैं, हमारे लिए भी पंद्रह बीस दिन महीना इंतज़ार चाहिए। असली तो मुश्किल से मिलता है, नकली हर जगह मिलता है। जायके में कड़वा होता है, देखने में ब्राउन होता है, और ये असली मिल जाना चाहिए। और या फिर ये नहीं मिले किसी को तो capsule T care, T for tiger, आप एक खुराक रोज़ या दो खुराक रोज़, ज़्यादा है तो दो खुराक रोज़, सुबह नाश्ते के बाद, रात को खाने के बाद, पानी से, बगैर चर्बी के दूध से या जूस से भी ले सकते हैं, इनसे फ़ायदा मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं रामनगर से लल्लन शाह जी हमारे साथ, स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
नमस्कार।
आदाब।
और हकीम साहब को भी नमस्कार।
हम्म
जी आदाब आदाब, फरमाइए लल्लन शाह साहब।
जी सर, हम आज 20 बरस से एलर्जी के शिकार है।
एलर्जी बताइए, कैसी एलर्जी है?
जी एलर्जी हमको जैसे मान लीजिए माथा बांध कर रखते हैं तो अच्छा रहता है, माथा खोल कर रखते हैं तो सर्दी जुकाम हो जाता है। ठंडा पानी से नहीं नहा सकते हैं, पानी बॉयल करके नहाना पड़ता है।
हम्म।
ठीक है, आप अपनी एज भी बता दीजिए।
एज हमारा बावन है सर।
ठीक है, तो देखिए ये सर्दी बड़ी ख़तरनाक है इस वक्त तो ज़्यादा जिन लोगों को भी नज़ला खांसी की परेशानी है इस वक्त बहुत अपना ख्याल रखें, पांच बार गर्म पानी पिएं। और देखिए इसका यूनानी में बाकायदा इलाज है, पाँच छः महीने करने पड़ते हैं। आप बीस साल से इसमें तकलीफ़ में हैं, पाँच छः महीने दीजिए यूनानी को। यूनानी में माजून आर केयर सुबह एक चम्मच खाली पेट गर्म पानी से और रात को सोते समय अगर आपने ये लगातार लिया तो इससे आपको छुटकारा मुमकिन है। हमेशा की तरह वैसी दवाएं खाने के नज़ला हुआ एक गोली खा ली, ये और सा, बहुत सारी बीमारियों को दावत देना है। इसमें आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, बीमारी से लड़ने की शक्ति जिस आदमी में कम होती है उसको ये प्रॉब्लम होती है। और इस वक्त तो पूरी दुनिया को, ख़ासतौर पर भारत को, एक इम्यूनिटी की खुराक ज़रूर खानी चाहिए, चाहे वो कितना भी गरीब हो, एक रोटी कम खा ले लेकिन एक इम्यूनिटी की खुराक ज़रूर ले, एक या दो। माजून आर केयर इम्यूनिटी की बेहतरीन दवा भी हो सकती है।
जी, अगले कॉलर हैं एमपी से दुर्गेश हमारे साथ, स्वागत है आपका।
हाँ।
जी, सवाल करिए।
हाँ मैम,
हम्म
मैं दुर्गेश एमपी से।
हम्म हम्म बोलिए।
शुगर का पेशेंट हूँ।
कब से?
डेढ़ साल करीब हो गया।
एज क्या है आपकी?
और साथ ये मेरा फोर्टी एट है, साथ में ब्लड प्रेशर भी है।
जी, ठीक।
ठीक है,
और बैक पेन भी करता है मैम, और पैर में जलन होती है, हाथों में जलन होती है।
बैक। हम्म हम्म ठीक।
ठीक है। अच्छा देखिए, एक नुस्खा बता रहा हूँ और उन लोगों के लिए तोहफ़ा है जो ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ में की तकलीफ़ में है। ये आपको आखिरी सांस तक सेहतमंद रखता है, डायबिटीज़ को एक स्तर पर रोक कर रखता है। मिलता मुश्किल से है, लेकिन मिल जाएगा। असली लें और इसको कहते हैं जैतून का सिरका। इसे तीन चम्मच रात को सोते समय ज़रूर पिया करें। दवा जो खा रहे हैं वही खाते रहें। ये आपके ब्लड प्रेशर की खबर लेगा, कोलेस्ट्रॉल की खबर लेगा, दिल की खबर लेगा और डायबिटीज़ की खबर लेगा, पेट की एसिडिटी की खबर लेगा। तो ये आप दिन में एक बार या दो बार लिया करें और पूरी लाइफ खुल के जिए। ब्लड प्रेशर और जिसको ये डायबिटीज़ होती है, मैं जानता हूँ कि उसकी ज़िंदगी ठहर जाती है, वो अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकता। आप इसे इस्तेमाल करें, आप एक सेहतमंद ज़िंदगी आखिरी सांस तक जी सकते हैं। अगर दर्द है और किसी सूरत नहीं जाता, देखिए दो चार दिन का दर्द से कोई वो नहीं, कोई भी दवा लें, लेकिन अगर महीनों और सालों से है तो कैप्सूल टी केयर लें, T for tiger, capsule T care सुबह शाम लें और बहुत जल्द आपका ठीक होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं मुंबई से हमारे साथ जमालुद्दीन, स्वागत है आपका। हेलो,
हेलो।
हाँ जी बोलिए, प्रश्न करिए, सवाल करिए अपना।
मैडम मेरे घुटने में दर्द ज़्यादा रहता है।
कब से दर्द है?
दर्द तो कम से कम पाँच छः साल हो गए।
ठीक है, एज क्या है आपकी?
हाँ थर्टी एट।
थर्टी एट।
हाँ देखिए, जमालुद्दीन साहब पाँच साल दर्द में हो गए। मुझे पाँच महीने चाहिए आपको, आपसे यूनानी के लिए। एक बहुत अच्छा नुस्खा और एक दवा। नुस्खा देखिए ये है कि काला गोंद अगर आपको मिल जाए असली, ये कड़वा होता है बहुत, नकली बहुत मिलता है, असली हासिल करना है, आधा आधा ग्राम सुबह शाम खाएं, सौ ग्राम भी ले लेंगे तो ख़त्म होते होते आपका पाँच साल पुराना दर्द जाना मुमकिन है। और दवा के तौर पर आप कैप्सूल टी केयर चाहें तो यूनानी में आता है, वो ले सकते हैं, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, तो महाराष्ट्र से नेक्स्ट कॉलर हैं परवीन पाटिल हमारे साथ, स्वागत है पाटिल जी,
हाँ मैडम मेरे को संधिवात का त्रास है।
बात हो रही है आपकी।
जी पाटिल साहब बताइए,
हाँ संधिवात का त्रास है सर मेरे को।
संधिवात कितना कितना समय हो गया?
हाँ। पाँच छः पाँच बरस हो गए सर।
ठीक है। हाँ देखिए, महाराष्ट्र में ये मर्ज़ खूब है और पाँच सात साल से तकलीफ़ उठा रहे हैं।
हाँ।
अगर आप यूनानी को पाँच सात महीने दे दें तो आपको रोग मुक्त जीवन मिल सकता है।
हो।
यूनानी में god siya एक अच्छा अच्छा नुस्खा है, लेकिन एकदम से फ़ायदा नहीं करता, थोड़ा थोड़ा रोज़ाना फ़ायदा करता है, पाँच दस दिन के बाद फ़ायदा करता है। गोंद सियाह मतलब काला गोंद, काला गोंद नकली बहुत मिलता है और महाराष्ट्र में तो बहुत नकली मिलता है। तो आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम खाएं तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
ये यूनानी में मिले।
दवा बतौर यूनानी में एक आती है capsule T care, T for tiger, दवा लेनी हो तो कैप्सूल टी केयर सुबह शाम खाने से भी आपका मुद्दतों पुराना तकलीफ जाना मुमकिन है।
बिल्कुल, जैसा कि अ, हकीम साहब जब बात आती है नुस्खों की और यूनानी दवा जो आप यहाँ पे दर्शकों को बताते हैं, इन्हें एक साथ ले सकते हैं हम? क्योंकि कई बार क्या होता है व्यक्ति के पास वक्त नहीं हो पाता है, वो नुस्खे नहीं बना पाता है।
और देखिए, जैसे मैं god siya बताता हूँ तो वो वही ले सकते हैं और कोई यूनानी दवा नहीं ले सकते।
हम्म हम्म। हम्म। ठीक है।
जैसे मैं टी केयर बताता हूँ तो ये डबल हो जाएगी, तो या तो टी केयर लें या god siya लें, असली लें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और एलोपैथिक ले सकते हैं इसके साथ। जैसे दर्द तो इस इसमें एकदम से जाता नहीं है, रोज़ाना थोड़ा थोड़ा फ़ायदा होता है। तो आप बहुत दर्द हो तो दर्द की दवा साथ में ले सकते हैं, यूनानी के साथ कोई भी एलोपैथिक दवा ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता और आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।